22 जनवरी को देश में बहुत बड़ा धार्मिक कार्यक्रम हुआ। अयोध्या में राम जन्मभूमि प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम, भव्य आयोजन, पूरी की पूरी सरकार लगी हुई थी, पूरी बीजेपी, आरएसएस और राम मंदिर का ट्रस्ट, सबको निमंत्रण दिया जा रहा था। कहा जा रहा था कि राम सबके हैं और सभी को अयोध्या आना चाहिए। ऐसे में बड़ा भव्य आयोजन था और इस आयोजन के इर्द गिर्द देश भर में अलग-अलग जगह प्रभात फेरियां, रैलियां, बाइक रैली, जश्न मनाया जा रहा था। लेकिन राम के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के दौरान, राम के आगमन के दौरान, राम दीपावली के दौरान देश से कुछ ऐसी तस्वीरें भी आई जो ये चिंता फैलाने वाली हैं, चिंता बढ़ाने वाली हैं कि आखिर देश में क्या राम के आने के बाद भी, राम के मंदिर में पहुंचने के बाद भी ऐसी तस्वीरें आएंगी? क्या ये लोग राम के नाम को बदनाम नहीं कर रहे हैं? क्या ये लोग हिंदू धर्म को बदनाम नहीं कर रहे हैं? क्या ये लोग धर्म के खिलाफ, राम के खिलाफ काम नहीं कर रहे हैं? हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि तस्वीरें और कुछ घटनाएं ऐसी आई हैं जिन घटनाओं, जिन तस्वीरों को देखने के बाद आप इन तस्वीरों और इन घटनाओं को सिर्फ हुड़दंग, गुंडागर्दी, इसी का नाम दे सकते हैं। Bolta Hindustan पर मैं हूं आपके साथ मिर्जा शाकिर अली बेग। 22 जनवरी को मीरा रोड मुंबई में पूजा नगर में मुसलमानों को निशाना बनाया गया। एक महिला जिस तरह से बयां कर रही है, वो ये बताती है कि पुलिस की मौजूदगी में स्थानीय लोग वहां थे, कानून का इकबाल बुलंद हो ही नहीं सका। ना तो सरकार को दिलचस्पी, ना पुलिस को कोई दिलचस्पी। लड़की को जय श्री राम का नारा लगवाकर उसके साथ छेड़छाड़ की जा रही है पुलिस की मौजूदगी में। क्या आप इस तरह से जय श्री राम के नारे का अपमान नहीं कर रहे हैं, राम का अपमान नहीं कर रहे हैं? किसी लड़की के साथ छेड़छाड़ इस नारे के साथ, और सिर्फ इसलिए कि वो किसी और धर्म से जुड़ी हुई है, मुसलमानों के घरों पर हमला इस नारे के साथ, क्या ये राम का अपमान नहीं है? जय श्री राम का नारा लगाकर किसी भी लड़की के साथ आप बदतमीजी करें तो क्या ये मान्य हो सकता है? सवाल सरकार से भी है, पुलिस से भी है कि आखिर ऐसे लोगों को, ऐसे हुड़दंग करने वालों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की जाती? बिहार के मुजफ्फरपुर में 22 तारीख को राम मंदिर का जश्न मनाया जा रहा था, लेकिन इस जश्न में मुस्लिम मोहल्लों पर जाकर हमला करने की इजाजत कब से मिल गई? ये हुआ, कुछ वीडियो सामने आए। महाराष्ट्र के मुंबई में रात के अंधेरे में भीड़ जय श्री राम का नारा लगा रही है, तोड़फोड़ की जा रही है। यह कैसे मान्य है? यह कौन सा धर्म है? यह कैसा जश्न है? बिहार के दरभंगा में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के जश्न के दौरान कब्रिस्तान में आग लगा दी गई। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, और लखनऊ से अयोध्या की दूरी बहुत ज्यादा नहीं है। उस लखनऊ के हजरतगंज में राम मंदिर का जश्न मनाने वाली एक भीड़ ने मुस्लिम समुदाय को लेकर गाली गलौज की। गाना ऐसा बजा जिसमें गालियों का इस्तेमाल था और जय श्री राम के नारे थे।
क्या यह धर्म है? क्या यह धर्म का अपमान नहीं है? क्या यह राम का अपमान नहीं है? राम को मानने वाले क्या किसी दूसरे धर्म को गालियां देंगे? सवाल तो यह है कि उत्तर प्रदेश की पुलिस लखनऊ में ऐसा होने कैसे दे रही है? ऐसे लोगों को अब तक गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया? इनके घरों पर बुलडोजर क्यों नहीं चला? निष्पक्ष सरकार, रामराज्य वाली सरकार आखिर मौन क्यों है? क्या इस तरह के डीजे उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में बजेंगे और इसे धर्म का नाम दे दिया जाएगा? मुंबई में एक भीड़ जय श्री राम के नारों के साथ पिस्टल लहरा लहरा रही है, हथियारों को लहराया जा रहा है। हथियार लहराकर क्या ये धर्म की भावना को आगे बढ़ा रहे हैं? सरकारी सिस्टम और पुलिस इनको छूट क्यों दिए हुए? संविधान की देखरेख में क्या सब समान नहीं है? कर्नाटक के शिमोगा की भीड़ को देखिए, एक मुस्लिम महिला को परेशान किया जा रहा है, जय श्री राम के नारे लगवाए जा रहे हैं। अगर जवाब में अल्लाह अकबर का नारा लग जाए तो फिर बात का बतंगड़ हो जाता। मध्य प्रदेश के झाबुआ में हिंदुत्व के रखवाले जय श्री राम का नारा लगाते हुए चर्च के ऊपर चढ़ गए, भगवा झंडा वहां पर लहरा दिया। क्या इस तरह से राम राज्य की स्थापना होगी? क्या 22 तारीख को इसीलिए इतना भव्य आयोजन हुआ था? क्यों ये लोग राम की भी नहीं सुन रहे हैं, धर्म की भी नहीं सुन रहे हैं? ईसाइयों के चर्च पर क्रॉस के ऊपर आप हिंदुत्व का झंडा, धार्मिक झंडा लगाकर किस तरह का ढोंग कर रहे हैं? ये किस तरह का धर्म है और किस तरह की धार्मिकता है? सवाल तो यह है कि जब मुंबई की सड़कों पर इसी तरह की तस्वीरें आई थी और Mumbai Police ने लाठियां भाजना शुरू कर दी थी, तब अगर सरकार किसी और की होती तो कह दिया जाता है ये रामद्रोहियों की सरकार है, राम भक्तों पर लाठियां चला दी गई। लेकिन इस हुड़दंग को देखने वाला कोई नहीं है। ये राम के नाम को बदनाम कर रहे हैं, ये धर्म को बदनाम कर रहे हैं। इनका धर्म से और राम से कोई मतलब नहीं है। ये वो लोग हैं जो समाज में नफरत को फैलाते हैं और नफरत को फैलाने वाला कभी भी राम का भक्त हो नहीं सकता। ऐसे में इन तस्वीरों को देखते हुए पुलिस और प्रशासन को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि ऐसा हुड़दंगी कभी और कदम उठा ना सके और ऐसे हुड़दंगी बच ना सके, इसलिए सख्त कार्रवाई करने की जरूरत।